हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का तो आप सभी का जैसा की जिन अभ्यारतियों का एक्जाम है यूपी ट्रपल सी वीडियो का दोहरदार अठारा का ये एक्जाम फिर से हो रहा है दोस्तों तो उसके लिए कुछ दिशा निर्देश मैं लेकर आया हूँ आप सभी के होगा क्योंकि कल और परसो चार सिफ्ट में आपका एक्जाम होगा आपका दो सिफ्ट है दस से बारा की एक सिफ्ट पहली सिफ्ट फिर आपकी शामबाली सिफ्ट है आपका तीन बजे से पांच बजे तक इसी तरीके से परसो दस से बारा और तीन से पांच आपका एक्जा महुल के अंदर आपका पहले page को ही अंदर ले जाने देते हैं और overall ये चार page का आपका admit card है जैसे एक बच्चे का admit card है ये तो overall आपका 4 page का admit card होगा ये total कितने page का admit card होगा चार page का admit card आप सभी का होगा इसमें मैं आपको ये suggestion दूँगा चारो के चारो page आप निकलवाएं सबसे पहले ये जो सबसे important जो चीज होती है इसकी हम उसी को ही नहीं निकलवाते हैं क्योंकि यहां लिखा भी होता है please read instruction carefully मतलब आपको इन instruction को carefully साबधानी पूरवक पढ़ना एक्जाम देने से पहले और हम क्या करते हैं इनी को छोड़के केवल इस admit card की photo निकलवाते हैं आप 4 page निकलवाईए पूरा admit card निकलवाईए और इसको पहले पढ़िए अब कई बच्चे क्या मैं देखता हूँ यहाँ पर exam से पहले बाहर कैफे पर admit card की लिए line लगी होती है निकलवाने की तो यह गलती नहीं करना है आपको पहले ही अपना admit card ले जाना है दोस्तों निकलवाकर admit cards दूसरी चीज आपको photo पहचान पत्र आपको एक अपना पहचान पत्र ले जाना है जिसमें आपकी ID हो मतलब कहने का यह photo आपका लगा होना चाहिए और जिसकी detail आपकी 10 भी class की mark sheet से match कर रही हो क्योंकि वही चीज आपने fill कियोगी exam में तो बिल्कुल नाम proper match वही ID ले जाएं आपकी original ID जिसमें आपका photo लगा हो किस से आपकी 10 भी class की mark sheet से या फिर आपका जो आधा सबसे बड़ी बात आपका जो admit card होगा उसमें दी गई details से आपके नाम से आपकी date of order से आपके father name से ऐसी आपको ID ले जानी है सभी लोगों को मैं इस suggestion दूँगा क्योंकि OMR base आपका exam होगा blue या black pen का use कर सकते लेकिन मैं यह suggestion दूँगा relaunch वाला एक pen आता है black color का मोटी निपका उससे OMR भी जल्दी भर जाती है तो मोटी निपका एक black color का आप relaunch वाला पैन ले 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 अगर मिल जाये तो जादा बहतर रहेगा उससे आप photo के पीछे अपना नाम roll number भी लिखेंगे तो साफ एक दम लिखा जाएगा दोस्तों तो यह चीज आपको लेकर जानी है अपने साथ में सबसे बड़ी गलती आप यहाँ पर बच्चे क्या करते हैं आप पहले उसमें question जो आपको booklet मिलेगी उसमें निशान लगाते हैं उसके बाद OMR seat में भरते हैं यह सबसे बड़ी mistake होती है दोस्तों आपको अगर जैसे जैसे आ आपको OMR fill करनी है क्योंकि कई सारे अभ्यारतियों की यह दिक्कत होती है कि सर हमने हमने पूरा answer लगा दिये थे अपनी question booklet पे बट OMR sheet पे हम लगाना भूल गया टाइम ओबर हो गया दो घंटे का आपको पेपर मिलेगा दोस्तों मैं आपको यह बता देता हूं साथ साथ इ लगा लेंगे बाद में OMR fill कर लेंगे जादा तर बच्चों के साथ मैंने देखा है कि कई लोगों का तो time over हो जाता है पता चला कि 10-20 question छूटी गए OMR में लगाने से और mostly लोगों के साथ इस case में क्या गलती होती है कि end time पे वो जल्दी-जल्दी OMR भर रहे होते हैं तो प साथ साथ आप जो question number आप देखके वहाँ पर टिक लगाने से अच्छा है OMR में डारेक्ट भरते चलो साथ साथ दूसरी चीज़ OMR को आपको जो सबसे पहले आपको मैं ये बात बता देता हूं कि आप इसमें 30 मिनट पहले तक जैसे यहाँ पर आपको पता है कि 10 बजे से ए गेट बंदोगा हम तो सवा 9 बजे पहुचेंगे ये गलती आपको नहीं करनी है अराम से जाए रिलेक्स कीजिए अभी पूरी रात है आपके पास अब आपको बिल्कुल भी पढ़ना नहीं है लास्ट टाइम पे जितना पढ़ना था आपने पढ़ लिया अब थोड़ा सा रिलेक्स फील करो टेंशन कम लो मैं देखता हूँ एक्जाम हॉल से पहले भी बच्चे पढ़ रहे होते हैं तो थोड़ा सा टेंशन कम लो अब और बढ़िया तरीके से जिनका खास कर कल एक्जाम है सुबह वाली सिफ्ट में फिरी माइंड होकर आप लोग जाईए ही कहूंगा बिल्कुल फिरी माइंड हो यह क्योंकि आपको बढ़िया तरीके से एक्जाम देना है और बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है पचास हजार लोग लगबग एक्जाम दे रहे हैं एप्रॉक्सिमेट इसमें तोटल 2000 वेकिंसी हैं तो 50,000 लोग एक्जाम दे आई ज्यांग देगा वराइगा वराइट की इसमें दे आटीं मार्किंग होती है वाहन फोर्थ में पूर्त की मेक्सिमघे आटीम मार्की यह तो कोशिष कीजिएगा गलती आपकी कम से कम हो, कुछ और बाते मैं आपको बता देता हूँ, कुछ और बाते मैं आपको इसकी important बता देता हूँ, आपने एक message बाइरल हो रहा होगा, वो भी पढ़ लिया होगा, नहीं पढ़ा है तो मैं बता देता हूँ, OMR उत्तर पर अपना जो आपको अनुकिर्म पूरा उसमें count करना box कितने हैं और ये कितने digit का है, उसी हिसाब से आपको fill करना है, अगर वो कम होते हैं तो पहले 0 लगाना पड़ता है, वो आप पूछ लीजेगा अगर ऐसा हो तो, ठीक है, परिक्षा केंद्र कोड, 5 अंकों का, जिसमें पहले 2 अंक जिले के भरे जाए ये आपका जैसे गाजियबाद का 28 है, फिर 3 अंक आपके जहां पर आपका school होगा उसके भरे जाएंगे, ठीक है, center होगा उसके भरे जाएंगे, तो ये सारी चीजें हैं, बाकी OMR को आपको अच्छे से भरना है, PT परिक्षा की तरह है, इसमें भी परिक्षा पुष्टिका सिरीज नहीं होगी, OMR की जाच परिक्षा पुष्ट का किर्मांग के आधार पर ही होगी, इसे साथबानी पूर्वाक आपको फिल करना है, OMR अगर आपने गलत फिल कर दी, भले ही आप नीचे सारे question ठीक फिल करो, लेकिन OMR गलत हो गई, तो फिर आपका कुछ नहीं हो सकत सबसे important चीज होती है, OMR को सही से फिल करना, शांत दिमाग से कोई भी दिक्काता है, वहाँ पर instructor होते है, उनकी साहता लीजिए, उनसे पूछिए, दस बार पूछिए, वो आपको बताएंगे, ठीक है, तो यहाँ पर आपको ये चीज, फिर उसमें अपना आपको हिंदी मे पूरा नाम लिखना है, वहाँ पर हस्ताक्षर करने है, परिक्षा के दोरान बायोमेट्रिक होगी, वो सारी चीजे तो आपको पता ही है, है ना, और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आपको, जो आपको पेपर होगा, वो बापस मिल जाएगा इस बार, पेपर आपको ब अंदाजा हो जाए कि ऐसा पेपर आया है, एनलिसिस जरूर लीजेगा, अटेंड कीजेगा, फिर शामबाली सिफ्ट का पांच बजे से एनलिसिस होगा, उसमें भी आप लोग जुड़िएगा, और जिनका खासकर 27 तारीक को एक्जाम है, वो तो जरूरी जुड़िएगा, एक आइडिया हो जाता है कि इस तरीके का पेपर आता है, तो दोस्तों बिल्कुल भी घबराना नहीं है, अच्छे से इन बातों को जो भी मैंने बता है, इनको फॉलो करना है, और all the best आप सभी सातियों को आशा करते हैं, आप लोग जरूर इसमें अपना एक इस्थान गिर को सब्रेफ़ भी मैंने अपना है, इनको टे हैं अपना है, अच्छे वह था दो गaisonम है, जला जो खंठी है, आव भी मैंने अजयोंरूर है